हेलो एवरीवन, मैं अपूर्वा और मेरे किचन में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं बना रही हूँ हल्दी वाला अचार तो आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। sardi के मौसम में जो फ्रेश वाली हल्दी मिलती है ना, आज उसी से हम अचार बनाएँगे। अचार सभी लोगों को बहुत पसंद आएगा। 250 ग्राम हमने फ्रेश हल्दी ली है, जिसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। चाकू की सहायता से सभी हल्दी के हम छिलके हटा देंगे। बस इस तरह से रगड़ते हुए हम इसे छीलेंगे। सभी हल्दी को हमने छील लिया है और अभी इसे कद्दूकस से ग्रेट करेंगे। कद्दूकस लेंगे और जिस साइड में मोटे होल्स बने हुए हैं, उसी साइड से हल्दी को ग्रेट कर लेंगे। इस तरह से हम सारी हल्दी को ग्रेट करके तैयार करेंगे। सारी हल्दी को हमने ग्रेट कर लिया है और अभी हम इसका अचार बनाएँगे। इस पर एक स्टील की कढ़ाई चढ़ा दी है और अभी हम इसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। 200 ग्राम के करीब हम मस्टर्ड ऑयल लेंगे और इसे गर्म होने देंगे। होने के बाद एक बड़ा चम्मच सौंफ डालेंगे। चम्मच येलो मस्टर्ड डालेंगे, यानी कि पीली वाली सरसों। छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे। हम दो चम्मच के करीब कलौंजी डालेंगे। चम्मच मेथी दाना डालेंगे। चीज़ों को तड़कने देंगे। छोटी चम्मच के करीब हींग डालेंगे, इससे अचार में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई है और अभी हम इसमें डाल देंगे ग्रेट की हुई हल्दी। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 10 मिनट के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। हल्दी में जितना भी पानी होगा उसे हम सुखा लेंगे। हल्दी में जितना पानी था वो सूख गया है और ऑयल भी इसने रिमूव कर दिया है। हम इसमें डालेंगे मसाले। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गई है और अभी हम इसे पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे। कुक होते हुए पाँच से सात मिनट हो गई है। गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। अभी हमने गैस पर एक छोटी कढ़ाई चढ़ाई है। चम्मच के करीब मस्टर्ड ऑयल डाल देंगे। गर्म होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो तेज पत्ता, इलायची डाल देंगे, से पाँच लौंग डालेंगे।
दो छोटी इलायची डालेंगे, यानी कि हरी इलायची। दालचीनी के टुकड़े डाल देंगे। को अच्छे से तड़कने देंगे। ये अच्छे से तड़क गई है और अभी हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। खड़े मसाले फ्राई किए थे, वो सब हम अचार में डाल देंगे। अचार को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसा अचार हमारा बनकर तैयार है। अचार हमारी हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ब्लड को साफ़ करती है, बॉडी के पेन को ठीक करता है। हम सभी को हल्दी खानी चाहिए, स्पेशली सर्दियों में। अब हम एक कांच की बोतल लेंगे, इसे अच्छे से हमने वॉश कर लिया है। सूखे कपड़े से पोंछ कर इसे धूप में लगाया है। बाद हम इसमें अचार स्टोर करेंगे। बोतल हमारी गीली होगी तो अचार भी हमारा ख़राब हो सकता है। तरीके से आप भी एक बार अचार ज़रूर बनाइएगा। मानिए आपको ये अचार बहुत पसंद आएगा। मेरी रेसिपी अगर पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बेल आइकन का बटन ऑल पर सेट कर दीजिएगा ताकि मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। ये भी मैं इसी तरह की वीडियो आप लोगों के सामने लाती रहूँगी। आप लोगों का सपोर्ट हमेशा इसी तरह से मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दो दिन के बाद इसके मसाले फूल जाएँगे और आप ये अचार इंजॉय कर सकते हैं।